आज का हमारा अध्याय है स्वतंत्रता। आज हम इसे पढ़ने जा रहे हैं। स्वतंत्रता ये जो शब्द है अक्सर आप सुनते हैं और इसका सही मतलब आप नहीं जान पाते हैं। जैसे हम एक आम आदमी से पूछें कि स्वतंत्रता से आप क्या समझते हैं, तो वो कहेगा कि मैं जो चाहे वो मैं करूं, कोई मुझे रोके ना, कोई मुझे टोके ना, अपनी इच्छा से मुझे जो इच्छा करेगी, जो मन करेगा वो मैं करूंगा और कोई प्रतिबंध मुझ पर ना हो। ये इसे वो स्वतंत्रता कहेगा। लेकिन ये जो डेफिनेशन है वो एक आम आदमी की डेफिनेशन है। राजनीति शास्त्र में स्वतंत्रता का ये अर्थ बिल्कुल भी नहीं है। राजनीति शास्त्र में इसे नकारात्मक स्वतंत्रता कहते हैं कि आप जो चाहें करें और आप पर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध ना हो। राजनीति शास्त्र में एक और स्वतंत्रता है जिसे सकारात्मक स्वतंत्रता कहते हैं, जिसमें आप अपनी स्वतंत्रता का इस्तेमाल तो कर सकते हैं, पर आपकी स्वतंत्रता से किसी दूसरे व्यक्ति को कष्ट नहीं पहुंचना चाहिए। जैसे आप फटाके तो फोड़ सकते हैं, पर आप अपने घर पर फोड़ सकते हैं, दूसरे के घर पर जाकर नहीं फोड़ सकते। क्यों? क्योंकि आपके फटाके फोड़ने से दूसरे व्यक्ति को कष्ट पहुंच रहा है। तो इसे हम सकारात्मक स्वतंत्रता कहते हैं कि आप अपनी स्वतंत्रता का इस्तेमाल करें, पर उसे दूसरे को नुकसान नहीं होना चाहिए, दूसरों को कष्ट नहीं होना चाहिए। ये जो अध्याय है जिसे हम पढ़ने जा रहे हैं, ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है? क्यों स्वतंत्रता इतना महत्वपूर्ण है कि व्यक्ति अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार रहता है, यहाँ तक कि अपना प्राण तक त्यागने को तैयार रहता है। दक्षिण अफ्रीका में नेल्सन मंडेला, जो दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति थे, उन्होंने इसी स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए 28 वर्ष जेल की अंधेरी कोठरी पर बिताए हैं। क्यों? इस स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए। ऐसा क्या हो रहा था दक्षिण अफ्रीका में कि नेल्सन मंडेला को स्वतंत्रता के लिए लड़ना पड़ा? वहां पर गोरे लोगों की सरकार थी और वहां पर जो अश्वेत लोग हुआ करते थे उन पर रंग भेद, नस्ल भेद बहुत होता था, बहुत अत्याचार, भयंकर शोषण। इस शोषण से, इस अत्याचार से मुक्ति दिलाने के लिए नेल्सन मंडेला और उनके साथी जो थे वो लड़ रहे थे सरकार से।
कि हम पर भेदभाव ना किया जाए, हम पर अत्याचार ना किया जाए। बहुत अत्याचार हुआ है दक्षिण अफ्रीका में काले लोगों के साथ। नेल्सन मंडेला ने एक किताब लिखी, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। इस किताब में उन्होंने बताया कि उन सारी बातों का जिक्र किया जो दक्षिण अफ्रीका में हो रही थी, सरकार की नीतियों के बारे में, पुलिस किस तरीके से अत्याचार कर रही थी, सारी बातों का उल्लेख इस किताब में किया गया है। नेल्सन मंडेला जिक्र करते हैं कि ये जो अलगाववादी जो सरकार थी उसने एक शहर को भी घेर लिया था। लोग एक जगह से दूसरी जगह तक वो जा सकते थे ना वो आ सकते थे। यहाँ तक कि वो विवाह में भी उनको प्रतिबंध था, वो अपनी पसंद से विवाह भी नहीं कर सकते थे। इतना प्रतिबंध था, इतना अत्याचार, इतना शोषण था वहाँ। इसलिए नेल्सन मंडेला अपने साथियों के साथ आम जो लोग थे वहाँ पे, जो काले लोग थे, उनके लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी है, उन्हें स्वतंत्रता दिलाने के लिए। और ये जो लड़ाई थी केवल काले लोगों के लिए नहीं थी, वो गोरे लोगों के लिए भी थी, उन सब लोगों के लिए थी जिनके साथ भेदभाव किया जाता था, शोषण किया जाता था, अत्याचार किया जाता था, सबके लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी है। तो आप देख रहे हैं कि नेल्सन मंडेला जब वो लड़ाई लड़ रहे थे, वो संघर्ष कर रहे थे, तब वो युवा थे। तो जब वो युवा थे तो जाहिर सी बात है कि उन्हें भी संगीत पसंद होगा, सिनेमा देखना पसंद होगा, इतने सारे जो त्योहार हैं, उत्सव हैं, वो भी मनाना पसंद होगा, जैसे कि हम सभी को होता है। वो भी तो इंसान है, उनको भी तो इन सब चीज़ों का शौक रहा होगा। लेकिन फिर भी इन सब चीज़ों को त्याग करके वो जेल में बिता रहे हैं, किस लिए? इस स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए। हम दूसरा इसमें उदाहरण देख सकते हैं, म्यांमार की जो पीएम हैं आंग सान सू की, इन्होंने भी स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी है। इनको इनके ही घर में नज़र बंद करके रखा गया, इन्हें अपने बच्चों से तक मिलने की परमिशन नहीं थी। जब इनके पति कैंसर से पीड़ित थे और मृत्युशैया पर थे, तब भी उनको मिलने नहीं दिया जा रहा था, इतना प्रतिबंध था। तो इन्होंने, आंग सान सू की ने अपने जो स्वतंत्रता की लड़ाई जो है उसको देश की लड़ाई से उन्होंने जोड़ा और ये कहा कि स्वतंत्रता, भय भी, भय से भी स्वतंत्र होना जरूरी है। हम कई तरीके से भय से डरते हैं, हम दूसरों के विचारों से डरते हैं, किसी के विचारों की प्रतिक्रिया देने से हम डरते हैं, यहाँ तक कि हम इन बातों को लेकर भी डरते हैं कि कोई हमारा मजाक ना उड़ा दे, इस बात के लिए भी डरते हैं। तो इन्होंने अपनी जो किताब लिखी फ्रीडम टू फियर, उसमें कहा कि भय से मुक्ति भी स्वतंत्रता है और हमें डरना नहीं चाहिए किसी भी बातों को लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर। उन्होंने भी स्वतंत्रता के लिए बहुत लड़ाई लड़ी है। तो हम देख रहे हैं कि स्वतंत्रता बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके लिए व्यक्ति अपना सर्वस्व निछावर करने को तैयार रहता है। ये जो स्वतंत्रता है, इसके लिए अंग्रेजी भाषा में दो शब्द जो हैं वो प्रयोग किए जाते हैं। स्वतंत्रता को अंग्रेजी में इंडिपेंडेंस शब्द भी है और दूसरा शब्द लिबर्टी भी है। दोनों शब्द के समानार्थी हैं और उसका अर्थ यही है स्वतंत्रता। हम अक्सर सुनते हैं कि स्वतंत्रता दिवस या इंडिपेंडेंस डे, पर कभी हम ये नहीं समझते हैं या ये हम नहीं बोलते हैं लिबर्टी डे। लिबर्टी का मतलब भी स्वतंत्रता है, इंडिपेंडेंस का मतलब भी स्वतंत्रता है, पर हम इंडिपेंडेंस शब्द का इस्तेमाल करते हैं, कभी लिबर्टी शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हम? कोई तो कारण होगा। आज मैं आपको इसका कारण बताती हूँ। जो लिबर्टी जो शब्द है उसका बहुत सीमित अर्थ है। उसका अर्थ है बंधनों से मुक्ति या बेड़ियों से आज़ादी, ये इसका अर्थ है। प्राचीन समय में जो राजा होता था वो शासन करता था। सारी संप्रभु जो शक्ति होती थी एक व्यक्ति में, मतलब एक राजा में निहित होती थी। आज के जैसा नहीं है कि व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका तीनों अंगों में शक्ति बटी हुई हो, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ करता था। एक राजा हुआ करता था और सारी संप्रभु शक्ति उसी के हाथों में होती थी। तो वो लोगों पर बेड़िया डालता था। कैसे बेड़िया डालता था? जैसे सारी संप्रभु शक्ति तो राजा के ही पास है, तो वो मन चाह कर लगा देता था, जबरदस्ती लोगों को सेना में डाल दिया करता था और कुछ भी जैसा मर्जी वैसा करता था। अगर उसको किसी को मृत्यु दंड देना है तो मृत्यु दंड भी वो दे देता था। सब कुछ किस पर डिपेंड करता था? राजा के ऊपर। और उस समय जो समाज था ज्यादा विकसित नहीं था, वो अविकसित समाज था। तो राजा प्रतिबंध लगाता था, बेड़ियों में जकड़ कर रखता था, इसलिए उससे मुक्ति के लिए लिबर्टी शब्द का इस्तेमाल होता था।
इंडिपेंडेंस जो शब्द है वो उस शब्द का जो अर्थ है वो बहुत व्यापक है। इसमें सिर्फ सरकार के या शासक के अनुचित हस्तक्षेप से या उसके अत्याचार से मुक्त होना ही नहीं है, इसके साथ-साथ व्यक्ति का विकास, व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास, जीवन, कई सारे अधिकार जो लोग मांगते हैं वो सब कुछ इसके अर्थ में निहित है। तो इंडिपेंडेंस जो शब्द है वो क्यों इस्तेमाल किया जाता है, आगे मैं इसका अर्थ बताऊंगी, इसका कारण भी मैं आपको आगे बताऊंगी। अब हम पढ़ेंगे, ये देखेंगे कि राजनीति शास्त्र में स्वतंत्रता का चिंतन जो है वो कब से शुरू हुआ और कैसे शुरू हुआ। पहले तो सभी स्वतंत्र ही थे और स्वतंत्रता पूर्वक अपना जीवन बिताते थे, कोई प्रतिबंध नहीं था। वही नकारात्मक स्वतंत्रता, जो चाहे वो करें और कोई हम पर प्रतिबंध ना लगाए। इसी कारण समाज में अराजकता की स्थिति थी, जो चाहे करें, किसी की संपत्ति छीननी है तो संपत्ति छीन लो, मारना है तो मार लो, हत्या करना है तो हत्या कर लो। क्यों? क्योंकि स्वतंत्र है और कोई प्रतिबंध है ही नहीं। तो किसी ने सोचा कि नहीं, इस नकारात्मक स्वतंत्रता को समाप्त करके सकारात्मक स्वतंत्रता को स्थापित करें। तो इसके लिए करें तो क्या करें? तो इसके लिए राज्य जैसी संस्था का निर्माण करें जो समाज के अंदर सकारात्मक स्वतंत्रता को लाए और इस अराजकता की स्थिति को समाप्त करें। तो अब राज्य जैसी संस्था का निर्माण हो गया। जब राज्य का निर्माण हुआ तब राज्य पर चिंतन होना शुरू हो गया। अब यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि राज्य पर चिंतन होना शुरू हो गया जबकि व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो स्वतंत्रता पर चिंतन क्यों नहीं कर रहे हैं, राज्य पर ही चिंतन क्यों कर रहे हैं? क्यों? क्योंकि सभी व्यक्ति स्वतंत्र ही तो थे, उनकी स्वतंत्रता की वजह से, इस नकारात्मक स्वतंत्रता की वजह से ही समाज में अराजकता थी। इसलिए राज्य बना तो राज्य पर चिंतन होना शुरू हो गया। इसलिए प्रारंभिक जो विद्वान हैं, जैसे कि प्लेटो है, अरस्तु है, इन्होंने राज्य पर चिंतन किया, व्यक्ति के अधिकार पर, व्यक्ति की स्वतंत्रता पर किसी भी प्रकार का इन्होंने चिंतन नहीं किया, क्योंकि स्वतंत्रता पर चिंतन करना जरूरी नहीं था, राज्य पर चिंतन करना जरूरी था उस समय।
अब राज्य का निर्माण तो हो चुका है, अब राज्य का राज्य बना है तो जाहिर सी बात है कि राज्य के पास शक्ति भी होगी और उस शक्ति का प्रयोग कोई ना कोई व्यक्ति जरूर करेगा। तो वो व्यक्ति कौन है? वो एक व्यक्ति राजा हुआ करता था, जो सत्ता का केंद्र हुआ करता था। तो राजा भी एक व्यक्ति है, तो जाहिर सी बात है कि राजा में भी तो स्वार्थ होगा, लालच होगा, शक्ति की लालसा, वर्चस्व की लालसा, संपत्ति की लालसा, ये लालसा होगी। तो जो राजा था वो शक्ति का प्रयोग करता था। तो धीरे-धीरे हम देखते हैं समाज के अंदर राज्य की शक्ति जो है वो बढ़ती गई और व्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो घटती गई। जैसे एक तुला, एक तराजू में एक तरफ राज्य है और दूसरी तरफ स्वतंत्रता है, तो राज्य का पलड़ा भारी हो गया और स्वतंत्रता जो है वो हल्की पड़ गई। जैसे स्वतंत्रता घटती गई, चिंतकों ने स्वतंत्रता पर चिंतन करना शुरू भी किया। फिर ये जो राजा हुआ करते थे वो क्या करते थे कि अपनी संपत्ति को बढ़ाने के लिए, अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए, अपने वर्चस्व को बढ़ाने के लिए जनता का शोषण करते थे, जनता का अत्याचार करते थे। तो ये जो जैसे जैसे अत्याचार का, शोषण का ग्राफ बढ़ते गया, वैसे ही वैसे स्वतंत्रता जो है वो घटती गई, व्यक्ति के अधिकार भी घटते गए। जैसे कि उदाहरण में हम देखते हैं, अरब जो साम्राज्य था मध्य युग में बहुत बड़ा साम्राज्य था। इस अरब साम्राज्य की स्थापना के लिए जाहिर सी बात है उस समय जो शासक रहे होंगे वो वर्चस्व की लड़ाई लड़े होंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि राजा अकेले तो कुछ नहीं कर सकता, उसे नागरिकों की आवश्यकता तो होगी ही होगी। तो इस वर्चस्व की लड़ाई में अरब साम्राज्य में हर आदमी को सेना में भर्ती कर दिया जाता था। और सेना में भर्ती है, जाहिर सी बात है वो युद्ध में जाएगा ही जाएगा। तो जब वर्चस्व की लड़ाई थी, साम्राज्य विस्तार की लड़ाई थी, तो सारे जो आदमी थे, नागरिक थे, वो सेना में जाते थे, मारे भी जाते थे। तो यहाँ पर आदमी मर रहे हैं और औरतें विधवा हो रही हैं। दूसरा हम उदाहरण यहाँ पर देख सकते हैं चंगेज खां का। इन्होंने भी जब अपना साम्राज्य स्थापित किया तो रक्तपात बहाकर, मार काट करके ही साम्राज्य की स्थापना की थी। प्रारंभ में चंगेज खां ने क्या किया था, कुछ घुमंतु जो जनजाति थे उनको इकट्ठा किया, उनके द्वारा फिर सत्ता हासिल की, उसके बाद साम्राज्य विस्तार करना शुरू कर दिया। उसने दूसरों के अधिकारों को भी छीना, साथ-साथ अपने देश के लोगों के अधिकारों को भी उसने छीना।
उसके बाद आप देखिए ब्रिटिश साम्राज्य को देखिएगा, ब्रिटिश को देखिएगा। ये जो ब्रिटिश हैं, इन्होंने दुनिया को गुलाम बनाया, ये तो हम जानते हैं। पर क्या हम ये भी जानते हैं कि एक समय पहले ब्रिटिश भी गुलाम हुआ करते थे? किसके गुलाम हुआ करते थे वो? फ्रेंच शासकों के गुलाम हुआ करते थे। फ्रांस के कुछ लोग जो थे वहां से भागकर जो इंग्लैंड नामक जो द्वीप है वहां पर आते हैं और उसे ही अपना देश बना लेते हैं। बहुत कठिनाइयों से उसने अपना देश बनाया था। अब ये जो इंग्लैंड है, आप देखिए इंग्लैंड को कि एक छोटा सा टापू जो समुद्र के चारों ओर से घिरा हुआ है। तो यहाँ पर इन्हें भौगोलिक समस्या, मानसूनी समस्या, आक्रमण का सामना करना पड़ा। तो इनकी जो स्थिति थी वो बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। तो इन्हें अपनी स्थिति में सुधार लाने के लिए, जीवन को जीने के लिए इन्होंने सोचा कि हम क्या करें, व्यापार करें। व्यापार करने से ही हम जिंदा रह सकते हैं। तो व्यापार करेगा तो जाहिर सी बात है कि वो दूसरे देशों में जाएगा और उन्हें आदमियों की तो आवश्यकता होगी ही होगी। तो जब ये दूसरे देश में जाने लगे और आदमी की इन्हें आवश्यकता थी, तो ये गुलाम बनाना भी शुरू कर दिए। गुलामी का बीज यहीं से शुरू होता है। जब ये दूसरे देशों में गए तो उन्होंने देखा कि थोड़ा सा इनको धन दे दो और इनसे काम करवा लो, ये तो मूर्ख है, ये लोग मूर्ख हैं, इनको थोड़े से पैसे में इनको मूर्ख बनाया जा सकता है। इसी प्रकार से इन ब्रिटिशों ने दुनिया को गुलाम बनाया और उपनिवेशवाद की यहाँ से क्या होती है, शुरुआत होती है। जैसे जैसे उपनिवेशवाद बढ़ता गया, शोषण और अत्याचार जो है वो बढ़ते गया। इतना अत्याचार तो राजतंत्र में नहीं हो रहा था जितना अत्याचार जो है व्यक्ति का व्यक्ति के द्वारा हो रहा था। तो इसी उपनिवेशवाद में बहुत सारे जो देश हैं उसको ब्रिटिशों ने उपनिवेश बनाया। ब्रिटिशों के अलावा और भी दूसरे देशों ने उपनिवेश बनाया। फिर यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जब उपनिवेश काल था, आधुनिक समय था, समाज विकसित था, तो समाज के लोगों की कई सारी मांगे थी, जैसे सरकार के का अनुचित हस्तक्षेप ना होना, जीवन का अधिकार, व्यापार हम कर सके, समानता हम हमें मिल सके, ऐसी कई प्रकार की जो मांगे थी लोगों की थी।
तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि मैं इंडिपेंडेंस जो शब्द है वो क्यों इस्तेमाल किया जाता था। वो इसीलिए इस्तेमाल किया जाता था क्योंकि आधुनिक समय में जब ब्रिटिशों ने उपनिवेश बनाया, तो जब उपनिवेश जब उन्होंने बनाया और वो उपनिवेश आज़ाद होना चाहते थे, तो केवल वो दूसरे शासकों से आज़ाद ही नहीं होना चाहते थे, उनकी कई सारे मांगे थी कि हम स्वतंत्र व्यापार कर सकें, हम जीवन जी सकें, हम स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्वक हम घूम सकें, ऐसी कई सारे उनकी मांगे भी थी। और इंडिपेंडेंस जो शब्द है उसका अर्थ बहुत व्यापक है। वो शासन के अनुचित हस्तक्षेप से मुक्ति भी है, वो जीवन का अधिकार भी है, वो व्यक्तित्व का अधिक व्यक्तित्व के विकास का भी क्या है, अधिकार है। तो ये सारा जो व्यापक अर्थ है वो इंडिपेंडेंस शब्द में मिलता है। इसलिए हम इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं, इंडिपेंडेंस शब्द का ही हम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा कि राजनीति शास्त्र में और ये जो इंडिपेंडेंस शब्द भी है वो ये ब्रिटिशों के उद्भव के बाद ही इस्तेमाल हुआ, इससे पहले लिबर्टी शब्द को ही इस्तेमाल किया जाता था। जे एस मिल तक के जो विचारों को जब आप पढ़ेंगे तो लिबर्टी शब्द ही आपको मिलेगा स्वतंत्रता के लिए। उसके बाद जितने जो विचारक हैं उन्होंने लिबर्टी शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। तो इतना हमने पढ़ा, इससे हम जानते हैं, जान पाए कि ये जो स्वतंत्रता जो होती है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है, जिसका हम आगे अब अध्ययन करेंगे। स्वतंत्रता की जो अवधारणा है राजनीति शास्त्र में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि स्वतंत्रता के बिना व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का विकास नहीं कर सकता, अपनी उन्नति नहीं कर सकता, इसलिए स्वतंत्रता बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा भी माना जाता है कि व्यक्ति जो है, व्यक्ति जन्म से ये इच्छा रखता है कि वो स्वतंत्र रहे, और इसी स्वतंत्रता के लिए कई सारी क्रांतियां भी हुई हैं राज्यों के द्वारा। पहले ये माना जाता था राजा के अत्याचार से मुक्ति, राजतंत्र में ही अत्याचार होते हैं, शोषण होते हैं, तो उनसे मुक्ति को स्वतंत्रता मानते हैं। पर जो आधुनिक समय है, लोकतंत्र में भी अत्याचार और शोषण होते हैं, उनसे भी मुक्ति चाहिए। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि बहुत सारे राज्यों ने स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया है, राज्य क्रांतियाँ हुई हैं। तो देखेंगे कि राजनीति विज्ञान में आधुनिक समय में ये कहाँ से शुरुआत होती है स्वतंत्रता की। तो हम यहाँ देखते हैं कि विभिन्न राज्यों में आधुनिक समय में राज्य क्रांतियाँ हुई हैं। कुछ महत्वपूर्ण क्रांतियाँ हैं जिसकी चर्चा करना बहुत ही आवश्यक है। वो कौन-कौन सी क्रांति है, आइए हम देखते हैं। पहली क्रांति है इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति जो 1688 में हुई है। दूसरी जो क्रांति है वो हुई है अमेरिकी क्रांति जो 1776 में हुई है। और तीसरी क्रांति फ्रांस की क्रांति जो 1789 में हुई है। चौथी क्रांति जो है रूस की क्रांति जो 1917 में हुई है।
ये क्रांति जो है ये बहुत महत्वपूर्ण क्रांतियां हैं और एक हमारे भारत में भी संघर्ष हुआ है जिसे जानना बहुत आवश्यक है। तो स्वतंत्रता की शुरुआत होती है इंग्लैंड से। इंग्लैंड की जो क्रांति है, राज्य क्रांति है 1688। तो हम यहाँ पर ये देखेंगे कि इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, ये स्वतंत्रता का जो बीज है कहाँ से बोया जाता है। यहाँ हम देखेंगे मैग्ना कार्टा। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति क्या है? यूरोपीय देशों में और अरब साम्राज्यों में धर्म युद्ध चल रहा था, जिसमें जो अरब जो साम्राज्य थे उनकी जीत होती है और यूरोपीय देशों की हार होती है। इसमें इंग्लैंड के जो सामंत थे, सेना अध्यक्ष थे, उनका मानना यह था कि राजा के पास पूरी शक्तियां हैं पर राजा कुछ नहीं कर पा रहा है, इससे अच्छा जो शक्तियां हैं वो चर्च को दी जाए। तो चर्च को शक्तियां देने के लिए एक अधिकार पत्र जो था वो ईजाद किया गया। अब सारे जो अधिकार थे अब वो राजा के पास नहीं थे, बहुत सी जो शक्तियां थे, बहुत से जो अधिकार थे वो चर्च को दे गए, दे दिए गए। अब चर्च के पास भी शक्तियां आ गई और इसी को आगे चल के नागरिकों के पास भी अधिकार और स्वतंत्रता आने लगी, जो 1215 में मैग्ना कार्टा के रूप में ये जाना जाता है। इसे गौरवपूर्ण रक्तहीन क्रांति इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें कोई खून खराबा मारकाट नहीं हुआ था। बहुत ही शांतिपूर्वक तरीके से ये जो सत्ता थी उसको चुनौती दी गई थी और सारे जो अधिकतम जो अधिकार जो थे वो संसद के प्राप्त हो गए थे। मैग्ना कार्टा जो 1215 में इंग्लैंड ने अपने नागरिकों को दिया था, ये मैग्ना कार्टा है क्या? ये एक अधिकार पत्र है, इसे आप मौलिक अधिकार भी कह सकते हैं। और इंग्लैंड ने ये मौलिक अधिकार अपने नागरिकों को क्यों दिया? ऐसा क्या हुआ था कि उसने मैग्ना कार्टा दिया? इससे पहले इंग्लैंड में धर्म युद्ध चल रहा था ईसाइयों और मुसलमानों के बीच। इस धर्म युद्ध के बाद ही ये मैग्ना कार्टा जो है 1215 में दिया गया अपने नागरिकों को, और यही आधार बना गौरवपूर्ण राज्य क्रांति के। कैसे? इसकी पृष्ठभूमि हम देखते हैं, क्योंकि इंग्लैंड में जो समाज था वो तीन भागों में बटा हुआ था। एक धार्मिक वर्ग, दूसरा है सेना या सामंती वर्ग, और जो तीसरा वर्ग है कृषक, श्रमिक और दास। तीन वर्ग हुआ करते थे। तो ये जो सेना थे, सामंती वर्ग जो थे, इनके पास ही शक्तियां होती थी, यही राजा को खड़ा करते थे, क्योंकि राजा के लिए यही युद्ध जो है वो लड़ते थे। तो जब इन्होंने देखा कि व्यापार से फायदा है, तब इन्होंने राजा को ही क्या कर दिया, समाप्त कर दिया और वो खुद शासन करने लगे। और लोग कौन थे, जनता कौन थे? ज़्यादा से ज़्यादा तो सामंती थे, सेना अध्यक्ष थे। तो इन्होंने शासन करना शुरू कर दिया। तो इंग्लैंड में 1688 में गौरवपूर्ण क्रांति हुई है, जिसमें राजतंत्र को समाप्त करके लोकतंत्र की स्थापना की गई है। दूसरी जो क्रांति है, अमेरिकी क्रांति, जो 1776 में हुई थी, ये वैश्विक स्तर पर बहुत बड़ी क्रांति थी। हाँ, ये बात अलग है कि ये जन क्रांति से ज़्यादा ये अभिजात वर्ग की क्रांति ज़्यादा थी, क्योंकि जितने भी अभिजात थे या जितने भी उपनिवेश थे, तेरह के तेरह जो उपनिवेश थे वो आज़ादी चाहते थे। तो अपनी आज़ादी के लिए जो तेरह उपनिवेश थे वो संगठित होकर इंग्लैंड से आज़ादी की लड़ाई लड़े थे। तो ये बहुत बड़ी राज्य क्रांति हुई थी और इसका परिणाम ये हुआ था कि एक मौलिक अधिकारों से परिपूर्ण एक लिखित संविधान विश्व को प्राप्त होता है। दूसरी क्रांति क्या है? 1776 में अमेरिका की क्रांति। अमेरिका भी ब्रिटिश ब्रिटेन का उपनिवेश था और उसे भी आज़ादी चाहिए थी, तो उन्होंने भी अपनी आज़ादी की लड़ाई को लड़ा है। फिर हम क्रांति देखते हैं सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति, और इसका एक नारा था स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। इस स्वतंत्रता से क्या तात्पर्य है? स्वतंत्रता से तात्पर्य है कि जो सरकार है वो अनुचित हस्तक्षेप ना करे, उसके अनुचित हस्तक्षेप से मुक्ति स्वतंत्रता है। समानता से तात्पर्य है कि जो भेदभाव है राज्य के अंदर, वो भेदभाव को समाप्त किया जाए, सभी व्यक्ति समान हो। समान होंगे तभी जो विकासशील जो देश है वो विकसित बन सकता है। और बंधुत्व का अर्थ ये है कि अगर हम भाईचारे से रहें तो ही हम मिलजुल कर कार्य कर सकते हैं। अगर हम भाईचारे से ना रहें तो हम मिलजुल कर कार्य नहीं कर सकते। तो देश की उन्नति तभी हो सकती है जब हम मिलजुल कर कार्य करेंगे। तो फ्रांस में सत्रह सौ नवासी में क्रांति हुई।
यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि जो इंग्लैंड की जो क्रांति है वो 1688 में हो रही है और फ्रांस की जो क्रांति है वो सत्रह में हो रही है। दोनों देशों की क्रांति में 100 साल का अंतर है। तो इतना अंतर क्यों? क्योंकि फ्रांस के शासकों से ही भागकर जो लोग थे वो इंग्लैंड में आते हैं और उसे अपना देश बना लेते हैं और वो पहले राज्य क्रांति कर रहा है और फ्रांस बाद में क्रांति कर रहा है और वो भी सौ साल बाद। क्यों? क्या है इसका कारण? तो इसका कारण ये है कि जो फ्रांस था वो धार्मिक रूप से कट्टर था। यहाँ पर कोई भी व्यक्ति चर्च का विरोध नहीं कर सकता था और उस समय जो चर्च था वो भ्रष्ट था और जो चर्च था वो राजतंत्र का, राजा का समर्थन करता था। इसलिए वहाँ के जो नागरिक थे, जो शोषण और अत्याचार हो रहे थे, उसका वो विरोध नहीं कर पा रहे थे, उन्हें बहुत समय लगा। लेकिन इंग्लैंड में ऐसा बिल्कुल नहीं था। इसलिए इंग्लैंड में जो क्रांति है वो पहले हुई और फ्रांस में जो क्रांति है वो बाद में हुई। अगर हम भारत की बात करें तो अठारह में भारत में एक संघर्ष हुआ था, जिसे कई विद्वान क्रांति मानते हैं और कई विद्वान जो हैं इसको सिर्फ एक संघर्ष मानते हैं। क्यों संघर्ष मानते हैं? क्योंकि अठारह में जो संघर्ष हुआ था, जो विद्रोह हुआ था, उसमें कुछ ही रियासत के जो जो शासक हुआ करते थे, जैसे कि झांसी है, सतारा है, ये सब जो रियासतें थीं, तो डलहौजी की जो नीति थी, हड़प नीति, इसके परिणाम स्वरूप वो जो रियासतें थीं अंग्रेज उसे छीन रहे थे, तो वो रियासत अपनी देना नहीं चाहते थे, इसलिए वो अंग्रेजों का वो विरोध करें। इतनी सारी रियासतें पूरे भारत में थी, लेकिन उन्होंने अंग्रेजों का विरोध नहीं किया। और ये विद्रोह शुरू कहाँ से हुआ है? सैनिक टुकड़ियों से शुरू हुआ है। चर्बी वाले जो कारतूस हैं उसे प्रयोग में लाने के लिए कहा जाता था सैनिकों को, और सैनिक इसके लिए मना करते थे, और इसी बात को लेकर विद्रोह हुआ। क्रांति हम तब कहेंगे जब उसमें बहुत बड़ी जनसंख्या हो, तब हम उसमें उसको क्रांति कह सकते हैं। जैसे कि अमेरिका में जो क्रांति हुई थी उसको हम क्रांति कहते हैं, क्योंकि तेरह के तेरह जो राज्य थे उस क्रांति में शामिल थे। पर भारत में जब विद्रोह हुआ अठारह का, तो उसमें कुछ रियासतें थीं और कुछ सैनिकों की टुकड़ी थी, इसलिए हम इसको सिर्फ इसको विद्रोह कह सकते हैं, इसको क्रांति हम नहीं कह सकते। फिर भी यह भारत की स्वतंत्रता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। इसको क्रांति कह दिया जाता है, पर यह एक सिर्फ संघर्ष था। कैसे?
कि जब भारतीयों ने जब अठारह में जब विद्रोह किया, तब उनका कोई लक्ष्य नहीं था कि हमें स्वतंत्रता चाहिए। अगर इसको देखें तो एक ये सैनिक विद्रोह भी माना जाता है, क्योंकि चर्बी वाले जो कारतूस थे और जो अंग्रेजों को जो नीतियाँ थी सैनिकों के लिए, तो उससे वो असंतुष्ट थे, इसलिए उन्होंने विरोध किया ऐसा भी। और डलहौजी की जो हड़प नीति थी कि वो जो जिनकी संतानें नहीं होती थी उनके रियासतों को छीन लिया जाता था, जैसे कि झांसी को छीना, अवध को, सातारा को, ये सब जो रियासतें थी जिनको छीना गया है, वही रियासतों के जो राजा थे या रानियां थी उन्होंने ही विद्रोह किया। पूरे भारत ने अंग्रेजों का विद्रोह नहीं किया। तो ये बहुत छोटा छोटी सी घटना थी, इसलिए हम इसको क्रांति नहीं कर सकते। लेकिन आप इसकी तुलना आप अमेरिका से कीजिए। अमेरिका ने जब क्रांति किया तो अमेरिका के तेरह के तेरह राज्य उसमें क्रांति में शामिल थे, तो इसलिए हम उसको क्रांति कहते हैं। और अठारह का जो विद्रोह है वो इसलिए विद्रोह है क्योंकि ये सीमित था, इसका कोई लक्ष्य नहीं था। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि राजनीति शास्त्र में राज्यों के द्वारा अपनी स्वतंत्रता के लिए क्रांतियां हुई हैं। अब हम देखते हैं रूस की क्रांति। रूस की जो क्रांति है वहाँ पर बहुत महंगाई, अत्याचार और शोषण बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो इसलिए वहाँ पर क्रांति की गई। ये जो क्रांति थी जनतंत्र की क्रांति नहीं थी, ये समाजवाद की स्थापना करने के लिए ये क्रांति की गई थी और ये क्रांति सफल भी हुई। लेकिन यहाँ पर जो नागरिकों के जो स्वतंत्रता है आज के डेट में हमें प्रासंगिक हमें नहीं लगते हैं।